नमस्कार दोस्तों दोस्तों अगर आपको गुजरात टाइटंस और Rajasthan Royals के बीच खेला गया मुकाबला अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों आज IPL 2023 में तेईसवां मुकाबला गुजरात टाइटंस और Rajasthan Royals के बीच खेला गया, जिसमें Rajasthan Royals के कप्तान sanju samson ने टॉस जीतकर गेंदबाजी करने का फैसला लिया और गुजरात टाइटंस को बल्लेबाजी के लिए आमंत्रित किया। गुजरात की तरफ से रिद्धिमान साहा और Shubman Gill बल्लेबाजी के लिए आए। दोनों से टीम को उम्मीद थी कि दोनों एक बेहतरीन शुरुआत टीम को दिलाए, लेकिन इस उम्मीद पर ट्रेंट बोल्ट ने पूरी तरह पानी फेर दिया। ट्रेंट बोल्ट ने रिद्धिमान साहा को मैच चार रन पर पहले ही ओवर में आउट करके Rajasthan Royals को पहली सफलता दिला दी। साहा के आउट होने के बाद साई सुदर्शन बल्लेबाजी के लिए आए। इन्होंने Shubman Gill के साथ बेहतरीन बल्लेबाजी की, लेकिन साई सुदर्शन भी ज्यादा देर तक टिक न पाए और रन आउट होकर पवेलियन चले गए। साई सुदर्शन के आउट होने के बाद hardik Pandya और Shubman Gill के बीच शानदार पार्टनरशिप हुई। इन्होंने अर्धशतकीय पार्टनरशिप की, लेकिन ग्यारहवें ओवर में hardik Pandya भी युजवेंद्र चहल के शिकार बने। युजवेंद्र चहल ने hardik Pandya को यशस्वी जायसवाल के हाथों कैच आउट कराकर गुजरात टाइटंस को तीसरा झटका दे दिया। पांड्या के आउट होने के बाद डेविड मिलर बल्लेबाजी के लिए आए। आज डेविड मिलर शानदार फॉर्म में नजर आ रहे थे। मिलर और Shubman Gill ने शानदार बल्लेबाजी करते हुए hardik Pandya के विकेट गिरने से जो भी मुश्किल में गुजरात लग रही थी उससे बाहर निकाला, लेकिन Shubman Gill भी ज्यादा देर तक मैदान पर टिक नहीं पाए। वो भी सोलहवें ओवर में संदीप शर्मा की गेंद पर जोस बटलर कैच थमा आउट हो गए। गिल ने चौंतीस गेंदों पर पैंतालीस रन की पारी खेली, जिसमें चार चौका और एक छक्का शामिल था। अब सभी को उम्मीद थी कि डेविड मिलर और Abhinav Manohar, जो कि गिल के आउट होने के बाद आए थे, यह दोनों गुजरात टाइटंस को इस मैच में एक अच्छा टारगेट तक पहुंचाए और ऐसा ही हुआ। मिलर ने 30 गेंदों पर 46 रन, जिसमें तीन चौका और दो छक्का शामिल था। वहीं Abhinav Manohar ने 13 गेंदों पर 27 रन की पारी खेली, जिसमें तीन छक्का शामिल था। इन दोनों की पारी की बदौलत ही शुरुआती झटके के बावजूद गुजरात टाइटंस सात विकेट खोकर 20 ओवर में 177 रन के बड़े स्कोर तक पहुंच पाई। गुजरात की तरफ से सबसे ज्यादा रन डेविड मिलर के बल्ले से निकले। मिलर ने 30 गेंदों पर 46 रन की पारी खेली। वहीं Rajasthan Royals के लिए संदीप शर्मा ने सबसे ज्यादा दो विकेट चटकाए। इतने बड़े स्कोर का पीछा करने उतरी Rajasthan Royals के इनफॉर्म बल्लेबाज यशस्वी जायसवाल और जोस बटलर दोनों से उम्मीद थी कि टीम को एक बेहतरीन शुरुआत दिलाकर इस टारगेट को चेस करने में मदद करें, लेकिन इन दोनों ही बल्लेबाज पूरी तरह फ्लॉप साबित हुए। यशस्वी जायसवाल को hardik Pandya ने Shubman Gill के हाथों कैच आउट करा दिया। जायसवाल महज एक रन बनाए। जोस बटलर ने तो खाता भी नहीं खोला और मोहम्मद शमी ने उन्हें क्लीन बॉल कर दिया। जायसवाल के आउट होने के बाद पाटिकल बल्लेबाजी के लिए आए और जोस बटलर के आउट होने के बाद sanju samson, दोनों ने बेहतरीन बल्लेबाजी की। दोनों के बीच 43 रन की साझेदारी हुई, लेकिन नब्बे ओवर में देवदत्त पाटिकल भी राशिद खान के बॉल पर छक्का मारने की कोशिश में मोहित शर्मा के हाथों कैच आउट हो गई।
पाटिकल के आउट होने के बाद रियान पराग बल्लेबाजी आए। रियान पराग हर दिन की तरह आज भी पूरी तरह फ्लॉप साबित हुए। वो भी राशिद खान के बॉल पर David Miller को कैच आउट होकर पवेलियन लौट गए। sanju samson, रियान पराग के बाद simran hetmyer बल्लेबाजी के लिए आए। इन दोनों से उम्मीद थी कि Rajasthan Royals को यह मैच जिताने में पूरी भूमिका निभाए। Rajasthan Royals की टीम की 12 ओवर में महज 60 रन के आसपास स्कोर था, लेकिन तेरहवें ओवर में sanju samson ने राशिद खान के गेंद पर तीन गेंदों पर तीन छक्का मारकर पूरा मैच का मोमेंट ही बदल दिया। sanju samson ने इस मैच में 32 गेंदों पर 60 रन की पारी खेली। sanju samson को इम्पैक्ट प्लेयर नूर अहमद ने David Miller के हाथों कैच आउट करा दिया। sanju samson के आउट होने के बाद ध्रुव जुरेल बल्लेबाजी के लिए आए। ध्रुव जुरेल भी शानदार लय में नजर आ रहे थे। हिटमायर के साथ उन्होंने शानदार बल्लेबाजी की और टीम को जीत के करीब पहुंचाया। ध्रुव जुरेल उन्नीसवें ओवर में मोहम्मद शमी की गेंद पर छक्का मारने की कोशिश में मोहित शर्मा घातों कैच आउट हो गए, लेकिन एक तरफ से हिटमायर शानदार बल्लेबाजी कर रहे थे। ध्रुव जुरेल के आउट होने के बाद आर अश्विन बल्लेबाजी के लिए आए और तीन गेंद पर दस रन जड़कर गुजरात को इस मैच से पूरी तरह बाहर कर Rajasthan Royals यह मैच जीतने के पूरे करीब आ गई थी। अंतिम ओवर में सात रनों की जरूरत थी और हिटमायर ने बेहतरीन चौका लगाकर यह मैच जिता दिया। हिटमायर इस मैच में 26 गेंदों पर छप्पन रन की पारी खेली, जिसमें दो चौका और पांच छक्का शामिल था। अगर Rajasthan Royals की बात करें तो इस मैच में सबसे ज्यादा रन 32 गेंदों पर 60 रन की पारी sanju samson ने खेले और गुजरात की तरफ से सबसे ज्यादा विकेट मोहम्मद शमी के नाम रहे। शमी ने तीन विकेट चटकाए और इस मैच को Rajasthan Royals ने तीन विकेट से जीत लिया।